आज इस वीडियो में हम बात करेंगे happiest minds के बारे में, Q3 के रिजल्ट्स के बारे में। उससे पहले अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दीजिए, फ्री है, लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि मैं आपके साथ अगर कुछ शेयर कर रहा हूँ तो इन रिटर्न आप एक लाइक का बटन दबा सकते हो। उससे मुझे भी अच्छा लगता है कि हाँ आपको भी हमारा कंटेंट पसंद आ रहा है, जो मैं शेयर कर रहा हूँ वो आपको समझ में आ रहा है, यूज़फुल है, तो आप लाइक कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर दीजिए, डिस्क्लेमर नहीं पड़ा तो डिस्क्लेमर भी पढ़ लीजिए। अब बात करते हैं happiest minds के बारे में। सबसे पहले एक चीज़ क्लियर कर दूं, काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजन है रिजल्ट को लेके। आज रिजल्ट बीएसई की वेबसाइट के अकॉर्डिंग, स्टॉक एक्सचेंज की वेबसाइट के अकॉर्डिंग रिजल्ट्स आज हैं, ट्रेडिंग व्यू के अकॉर्डिंग रिजल्ट्स मार्च में है, तो काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजन है रिजल्ट्स को लेके। अब I don't know, अगर आज रिजल्ट्स है तो आज मैं आपको उसके ऊपर वीडियो बता दूंगा। उससे पहले आपको चार्ट पैटर्न में समझा देता हूँ कि क्या हो रहा है happiest minds के अंदर। happiest minds के अंदर अगर आप देखोगे तो काफ़ी अच्छा एक कंसोलिडेशन हुआ, या आप उसको एक डिस्ट्रीब्यूशन भी कह सकते हो, क्योंकि अब आज के दिन उसका एक ब्रेकडाउन आपको आता हुआ देखने को मिला। हालांकि अगर आप वॉल्यूम पर नज़र डालोगे तो वॉल्यूम काफ़ी कम है, वॉल्यूम बेस्ड सेलिंग नहीं हुई है, लेकिन सेलिंग हुई है, काफ़ी अच्छा कंसोलिडेशन हुआ। अब अगर ये सेलिंग कंटिन्यू होती है तो ये आप मान के चलिएगा कि ये हो गया है डिस्ट्रीब्यूशन। अगर ये डिस्ट्रीब्यूशन है तो जल्दी से ये लेवल को पार नहीं कर पाएगा स्टॉक। अगर ये कंसोलिडेशन है और एक ये फेक ब्रेकडाउन है तो ये याद रखिएगा ये लेवल जो कि करीब करीब 1350 का निकल के आता है वो एक हफ्ते के अंदर ही ब्रेक हो जाएगा ऊपर की बाजू और स्टॉक अपनी अपवर्ड जर्नी शुरू कर देगा। अभी फ़िलहाल के लिए जिनके पास ये स्टॉक है, मेरी ओपिनियन यही रहेगी, अकॉर्डिंग टू चार्ट पैटर्न एक ब्रेकडाउन हुआ है, आप चाहो तो एक एग्जिट ले सकते हो। अभी भी ये स्टॉक आज के दिन मेरे ख्याल से 2% ऊपर है, 2.5% ऊपर है, रिजल्ट्स है आज शायद, तो आप उसको एग्जिट ले सकते हो। देखिए रिजल्ट के बाद शॉर्टअप भी हो सकता है, ऐसा कुछ नहीं क्योंकि काफ़ी ज़्यादा आईटी स्टॉक गिर चुके हैं, तो यहाँ से काफ़ी सारे आईटी स्टॉक कोफोर्ज आप देख सकते हो आज कितने अच्छी तरीके से उसने रनअप दिया है। फिर भी एज पर चार्ट पैटर्न मुझे तो यही दिख रहा है कि इसमें एक ब्रेकडाउन हुआ है, लो लो वॉल्यूम बेस्ड है, तो ये भी एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि वॉल्यूम नहीं है ब्रेकडाउन के अंदर, लेकिन हाँ अपने 200 डे मूविंग एवरेज को भी ब्रेक किया है और एक काफ़ी अच्छा कंसोलिडेशन हुआ था, उसका ब्रेकडाउन हुआ है। अब इसका इमीडिएट फर्स्ट टारगेट निकल के आ रहा है नाइन सिक्सटी रुपीज़ का। यहाँ से भी करीब करीब 200 पॉइंट का फॉल आपको इस स्टॉक में आता हुआ देखने को मिल सकता है। अगर रिजल्ट ख़राब आते तो डेफिनेटली 200 पॉइंट तो जा रहा है, 960 तक जाता है। <clears throat> अगर रिजल्ट अच्छे आते हैं तो कल के दिन ये शॉर्टअप भी हो सकता है। इजीली ये स्टॉक 10 से 15% या 5% जो भी इसका सर्किट लेवल है, यहाँ से ये 16% ऊपर है, इस प्राइस तक भी जा सकता है। अब इस रेंज के अंदर कहीं ना कहीं अगर खुलता है तो वापस कंफ्यूजन क्रिएट हो जाएगा, फिर फ्रेश बाइंग तो बिल्कुल नहीं बनेगी। क्यों? क्योंकि फ्रेश बाइंग बनेगी अब इसके ऊपर ही 1364 के ऊपर एक हेड एंड शोल्डर का फॉर्मेशन भी हुआ था, उसको भी इसने फेल किया है। अगर आप देखोगे तो ये हुआ था इनवर्स हेड एंड शोल्डर, ये हो गया था लेफ्ट शोल्डर हेड और ये हो गया था राइट शोल्डर। अब इस राइट शोल्डर को भी इसने ब्रेक करके अब ये नीचे ट्रेड कर रहा है, तो इस हेड एंड शोल्डर पैटर्न को भी इसने रिस्पेक्ट नहीं दिया, इसको भी ब्रेकडाउन दिया है, कंसोलिडेशन का भी ब्रेकडाउन हुआ है। तो चार्ट के अकॉर्डिंग तो stock is weak, chart pattern is weak. Result अगर ख़राब आते हैं थोड़े भी तो आपको स्टॉक 960 तक आता हुआ देखने को मिल सकता है। किसी की होल्डिंग में है तो मैं यही कहूँगा, अगर आपके होल्डिंग्स के अंदर है तो आप एक काम कर सकते हैं, आप अपनी होल्डिंग अगर अच्छी खासी अमाउंट है, अगर 10-15 शेयर है तो मैं नहीं कह रहा, अगर आपके 500, 600, 700 शेयर्स है तो मैं यही कहूँगा कि आप एग्जिट कर दीजिए, profit बुक कर लीजिए और थोड़ा सा मतलब अगर आपके पास 500-600 शेयर है तो आप एक कॉल ऑप्शन खरीद लीजिए इसका। अगर आपको अगर ऐसा लगता है कि ये शॉर्ट अप हो सकता है, वापस ऊपर जा सकता है, अगर आप थोड़ा सा रिस्क लेना चाहते हो तो एक कॉल ऑप्शन खरीद लीजिए। अगर ये मेरे ख्याल से अगर ये एफ एन ओ के अंदर है तो मुझे पता नहीं एफ एन ओ के अंदर है कि नहीं है, लेट मी चेक। अगर ये एफ एन ओ के अंदर है तो आप इसका एक कॉल ऑप्शन खरीद लीजिए और फिर आप उसको कैरी कीजिए, तो मेरे ख्याल से ज़्यादा अच्छा रहेगा। नहीं, एफ एन ओ के अंदर भी नहीं है, तो मैं तो यही रिकमेंड करूँगा कि आप निकल जाइए। एज पर चार्ट ब्रेकडाउन हुआ है, अब रिजल्ट्स के ऊपर है कि कैसे रिजल्ट्स आते हैं। अगर रिजल्ट्स अच्छे भी आते हैं तो वापस ये एक रेंज में घुस जाएगा, 1162 से लेके 1354, 1364, ये 200 पॉइंट की रेंज है ऊपर की बाजू, जिसमें अब ये कंसोलिडेट करेगा। Fresh buying, momentum buying, chasing करनी है, ट्रेडिंग करनी है तो वो हम करेंगे 1364 के ऊपर ही। वहाँ पे अच्छा टेक्निकल चार्ट पैटर्न भी बन जाएगा और वहाँ पे एक फ्रेश ब्रेकआउट भी होगा कंसोलिडेशन का। अभी के लिए ब्रेकडाउन हुआ है, इनवर्स हेड एंड शोल्डर का ब्रेकडाउन हुआ है, कंसोलिडेशन का ब्रेकडाउन हुआ है, टारगेट निकल के आ रहा है 960 का। तो थोड़ा सा केयरफुल होके अपने एडवाइसर से कंसल्ट करके, अगर बहुत बड़ी होल्डिंग है तो देख लीजिए, ऐसा भी हो सकता है कि आज आप बेच के जाओ और कल ये शेयर ऊपर खोले तो फिर आपको थोड़ा सा लॉस भी हो सकता है। तो थोड़ा सा सोच समझ के जो भी डिसीजन लोगे आप अपने एडवाइसर से कंसल्ट करके लीजिएगा। चार्ट पैटर्न के हिसाब से अगर कोई प्योर एंड प्योर टेक्निकल है तो उसको तो पता है कि ये ब्रेकडाउन हुआ है। तो एज पर मी अगर मेरी इसमें पोजीशन होती, ट्रेडिंग पोजीशन होती तो एटलीस्ट मैं एग्जिट कर जाता। वो अगर इन्वेस्टमेंट पोजीशन होती तो आप आपके लॉन्ग टर्म के साथ इसके अंदर बने रह सकते हो, लॉन्ग टर्म जो भी टारगेट गोल है उसके साथ आप बने रह सकते हो। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो कीजिएगा लाइक, चैनल को नहीं किया सब्सक्राइब तो कर लीजिएगा सब्सक्राइब। मैं कॉन्फिडेंट नहीं हूँ स्टॉक में लॉन्ग पोजीशन देने के लिए, क्योंकि चार्ट्स में दो बड़े पैटर्न का ब्रेकडाउन हुआ है, कंसोलिडेशन का ब्रेकडाउन हुआ है वो भी डेली फ्रेम के अंदर, और डेली चार्ट के अंदर एक इनवर्स हेड एंड शोल्डर बन रहा था, उसका भी ब्रेकडाउन आज के दिन आपको होता हुआ देखने को मिल रहा है। धन्यवाद।